diamond face shape हम लड़कों में बहुत ही ज़्यादा रेयर होती है और इसलिए शायद लड़कियों को ये इतनी ज़्यादा अट्रैक्टिव भी लगती है। लेकिन बेसिकली diamond face shape होती क्या है? देखो, सबसे मेन बात है कि आपके फेस की लेंथ सबसे ज़्यादा है, मतलब आपका फेस लंबा है और आपकी चीक बोन स्ट्रांग होती है, थोड़ी सी बाहर निकली होती है आपके फोरहेड से। आपकी जॉ लाइन टेपर होती जाती है, शार्प जॉ लाइन है आपकी, और आपकी चिन पॉइंटी है बिल्कुल एक डायमंड की तरह, बिल्कुल एक हीरे की तरह, जिससे थोड़ा सा तराश दो, थोड़ी सी पॉलिश कर दो तो इसकी चमक कुछ अलग ही होती है। लेकिन यूट्यूब पे मैंने काफी वीडियोस देखे हैं जिसमें बहुत ही गलत इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं लोग डायमंड फेस शेप के बारे में। कोई भी इंटरनेट से फोटोज उठा के दिखा रहे हैं कि ये hair style diamond face shape पे सूट करेंगे, जैसे कि बस कट या अंडर कट, बहुत हाई फेडेड हेयर स्टाइल्स, जो कि बिल्कुल ही गलत इन्फॉर्मेशन है। अब मेरी बात आप क्यों मानोगे? क्योंकि मैं आपको समझाऊंगा सेलिब्रिटीज के एग्जाम्पल से। जो सेलिब्रिटीज होते हैं वो अपने फेस शेप और फेस के फीचर्स के अकॉर्डिंग ही अपने हेयर स्टाइल्स और बियर्ड स्टाइल्स को चूज करते हैं। तो मैं इन्हीं के एग्जाम्पल से आपको समझाता हूँ। डायमंड फेस शेप के सेलिब्रिटीज जैसे कि रॉबर्ट पैटिंसन, ये ट्वाइलाइट वाले, जो कि अब बैटमैन भी है। बॉलीवुड से ऋतिक रोशन और कार्तिक आर्यन, इनका भी डायमंड फेस शेप है। इन सबको आप कभी भी हाई फेडेड अंडरकट टाइप के हेयर स्टाइल्स में नहीं देखोगे, क्योंकि ये अपने फेस शेप के अकॉर्डिंग ही स्टाइल करेंगे अपने बालों को। जैसे कि रॉबर्ट पैटिंसन, ये ज्यादातर मेसी लुक्स रखते हैं, जैसे कि अपने बालों को साइड से थोड़ा सा बड़ा रखेंगे, लेकिन टॉप पे वॉल्यूम हमेशा ज्यादा होता है इनका, और अपने बालों को फिर साइड पार्टेड करके या फिर स्लिक बैक हेयर स्टाइल करके ये ऐसे हेयर स्टाइल्स रखते हैं। जब छोटे भी करवाते हैं बालों को तो आप देखो कि ये साइड्स के बाल फेडेड नहीं करवाते, अंडरकट या बस कट टाइप के हेयर स्टाइल्स नहीं करवाते। ये साइड्स पे हमेशा नेचुरल वॉल्यूम रहता है और टॉप पे वॉल्यूम थोड़ा सा ज्यादा होता है। ऋतिक रोशन, इनको ज्यादातर हमने हाई वॉल्यूम हेयर स्टाइल्स में देखा है, साइड पार्टेड, पॉम्पोडोर, इस टाइप के हेयर स्टाइल्स ये रखते थे शुरू शुरू में। जब भी इन्होंने छोटे बाल भी करवाए हैं तब भी इन्होंने एक फुल बियर्ड के साथ उसे बैलेंस आउट कराया है। जैसे अगर आप वॉर फिल्म का एग्जाम्पल लो, जहां पे इन्होंने साइड्स में लो फेड लुक करवाया है, वहां पे इन्होंने एक स्टबल के साथ उसको बैलेंस आउट कराया है। या फिर अगर ये लो फेडेड लुक करवाते हैं तो कभी-कभी ये फुल बियर्ड रखते हैं उसके साथ। तो अगर आपकी भी बियर्ड अच्छी आती है तो आप एक लो फेड लुक करवा सकते हो अपने डायमंड फेस शेप के साथ। अदरवाइज अगर आप क्लीन शेवन लुक रख रहे हो तो आपको हाई वॉल्यूम हेयर स्टाइल्स ही रखने हैं। कार्तिक आर्यन, इनकी तो एक भी पिक्चर नहीं मिली मुझे पूरे इंटरनेट पे जिसमें इन्होंने छोटे बाल रखे हो। इनकी हर मूवी में लुक जो होता है वो ज्यादातर इनका हाई वॉल्यूम हेयर स्टाइल्स के साथ होता है, क्योंकि इनके बालों की डेंसिटी मानता हूँ नेक्स्ट लेवल है। लेकिन बेसिकली फंडा क्या है, अगर आपका डायमंड फेस शेप है तो आपको हाई वॉल्यूम हेयर स्टाइल्स रखने हैं। कौन से हेयर स्टाइल्स नहीं सूट करते डायमंड फेस शेप पे? बस कट हो गया, अंडर कट हो गया, हाई फेडेड डिस्कनेक्टेड लुक हो गई, ये सूट नहीं करेंगे। कौन से हेयर स्टाइल सूट करेंगे डायमंड फेस शेप पे? Side parted, high volume, pompadour हो गया, स्लिक बैक हो गया, या फिर आप क्विफ भी रख सकते हो, लेकिन हाई वॉल्यूम क्विफ रखना है आपको, जैसे कि कार्तिक आर्यन रखते हैं। तो इस टाइप के hair style diamond face shape पे सूट करेंगे। आपकी बियर्ड आती है तो डेफिनेटली आपको बियर्ड भी रखनी चाहिए, जिससे आपका जो पॉइंटेड चिन है उसको थोड़ा सा राउंडेड शेप मिलता है। अगर आपकी बियर्ड साइड्स में पैची आती है तो आप इस टाइप की बियर्ड रख सकते हो जो कि सिर्फ सेंटर पे रहती है, ये भी आप पे अच्छी लगेगी। और भी कोई क्वेश्चन दिमाग में आ रहा है तो नीचे कमेंट्स में लिख के बताओ, मैं अगले वीडियो में उसका आंसर दूंगा। और अगर जवाब जल्दी चाहिए तो मेरे इंस्टाग्राम हैंडल पे आ जाओ, वहां मुझसे पूछ सकते हो, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और ऐसी वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्ते।